दो दिवसिय यूपी पुलिस भरती परिक्षा खत्म हो चुकी है इस दोरान गड़बड़ी करने वाले 244 लोग गिरतार किये गएं कहीं कोई दूसरे के जगे बैट कर एक्जाम दे रहा था तो कहीं कोई सॉलवर गैंक पकड़ा गया सोशल मीडिया पर पेपर लीग की खबरें भी तैरती रहीं इसको लेकर खुद सपा मुखिया के लिए श्यादम ने सवाल उठाया उन्होंने का कि पुलिस भरती परिक्षा दोहजार चौबिस के सभी सत्रों का पेपर लीग होने की न्यूज सोशल मीडिया पर स्क्रीन कि पेपर लीग हुआ है मान लीजिए उसमें एक लाख बच्चे सो परसेंट नमर पा गए या दस लाख बच्चे बहुत अच्छन नमर पा गए तो क्या सरकार उन्हों सबको नौकरी देगी बता देगी यूपी पिलिस कॉंस्टेबल की 6,244 रितियों के लिए दो दिवसी भरती परिक्षा 17 फरवरी 2024 से शुरू हुई इस भरती परिक्षा में 48 लाख से ज़ादा उमीदवार बैठे परिक्षारतियों की इतनी बड़ी संख्या के मद्दे नजर प्रदेश के सभी 75 जिलों में 2385 परिक्षा के इंद्र बनाए गए हालकि कड़ी सुरक्षा और सक्त पहरे के बीच आयोजित भी इस परिक्षा के पेपर लीख होने के भी खबरे आई सोशल मीडिया पर पेपर के कुछ स्क्रीन शॉट और फोटोस के साथ दावा किया जा रहा है कि 17 फरवरी को दूसरी शिफ्ट में आयोजित हुई यूपी पुलिस भरती परिक्षा का पेपर लीख हो गया सोशल मीडिया यूजर्स एक्स पर दावा कर रहे हैं कि सेकंड शिफ्ट का पेपर आंसर की के साथ वाइरल हो रहा है इन सभी दावों पर यूपी पी पी आर बी ने क्वीट कर दावों की जांच करने की बात कही न्यूज एजिंसी को अधिकारियों ने रिविवार को बताया कि बलिया जिले से चल रही पुलिस कॉंस्टेबल भरती परिक्षा में कतित धोका धड़ी के आरोप में पुलिस ने चौदा लोगों को गिरफतार किया इसमें एक वन विभाग और स्वास्त विभाग का टेक्नीशियन सही तीन गिरोह के ग्यारा सदस्य और तीन लोग कतित तौरपर परिक्षा में अब भहर्ती की रूप में शामिल हुए थे बलिया के पुलिस अधीक्षक देव रंजन वर्मा ने कहा कि पुलिस ने तीन गिरोह का भंड़ा फोड किया जो पुलिस कॉंस्टेबल भरती परिक्षा को बादित करने की कोशिश कर रहे थे और 14 लोगों को गिरफतार किया गया है गोंड़ा जिली में पुलिस कॉंस्टेबल भरती परिक्रिया के संबंद में तीन लोगों को गिरफतार किया गया जिसमें एक उमीदवार की रूप में खुद को पेश करने वाला भी शामिल है वहीं इस पूरे मामले पर डीजीपी प्रशांद कुमार न शनिवार को कहा था कि अभी कुल 122 लोग गिरफतार किये गए हैं एटा, महु, प्रियागराच, चंधातनगर, गाजिपुर, आजमगड, गोरगपुर, जौनपुर, फिरोजबाद, कौशामबी, हातरस, जहासी, वारनसी, आगरा, कानपुर, बलिया, देवरिया और बिजनौर में गिरफतारिया हुई हालनकि ये आकडार अविवार को 244 को पार कर गया देखने वाली बात ये होगी कि क्या सोशल मीडिया पर चलाए जा रहे ट्रेंड पर जाच किये जाने के बाद पेपर लीग की पुष्टी होती है या फिर नहीं और अगर होती है तो क्या परिक्षा रद्ध होगी ये तो देखने वाली बात होगी NBT Online की रिपोड